हेलो नमस्कार बच्चो स्वागा थे आप सभी को बेसी सिक्चा के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लैट्फोर्म पे स्वागा थे आप सभी को इस वीडियो में जहां हम बात करने वाले हैं अग्रिकल्चर एस्पेरेंट्स के लिए जो बच्चे बीएस्टी ऑनर्स अग्रिकल्च का पोर्टल है 2023 के लिए उस पे जो एक रिसेंट अपडेट आया है वहाँ पर जो है आपका एक अलग से युनिवर्सिटीज वाली सेक्षन में आपको ICAR जो है आपको वहाँ पर देखने को मिल रहा है और उसमें आपके तमाम इलिजिबिटी क्राइटेरिया और सब्जेट कॉम्बिनेशन वगेरा जो है उन्होंने वहाँ पर डिक्लियर कर दिया गया है ठीक है इसका मतलब यही है कि इस बार से जो है आपका 2023 की जो सेशन है उसके बाद से आपका ICAR का एक्जाम्स नहीं होना है और ICAR जो अपनी एक्जाम्स करा थी थी वो अब CUET के अंदर आ चु अबिशन टू 20% आफ ICAR कोटा ठीक है ओल इंडिया जितने भी आपके अगरिकल्चर युनिवर्सिटीज है जो ICAR से अफिलिएटेड है तो उन सारे युनिवर्सिटीज में जो है आपकी 20% सीट जो है अंडर ग्रेजुएट कोर्सेस के लिए आपके ICAR के लिए होता है जिस लोड़ होगे अपरोकस आपका 2200 सीट के आज पास जो आपका बिस सी ओनर से अगरिकल्चर के लिए था जो आपका ICAR के थ्रू होता था तो वह आपका बाइस सीट जो अलग अलग सेंट्रल एकरिकल्चर युनिवर्सिटीज हो या आपके डिम्ड युनिवर्सिटीज हो य this examination is substituting the ICR's All India Intrance Examination for UG from the academic year 2023 अर्थात 2023-2024 से यानि कि इस साल से इस वर्स से जो है आपका ICR के exams को जो है substitute कर दिया गया है और CUET ने जो है उस exam को substitute किया है यानि कि जो भी बच्चा आप ICR के through admission लेकर चाहता था कि अपनी reputed exams में universities में जाएं उन सभी के लिए जो है आपको रास्ता यहाँ पे CVT के through जो है खुल गया है मतलब के CVT के through ही जो है आपको exams देना है यह चीज़ें वहाँ पर सो किये जा रही है देगा है दूसरा हम लोग यहाँ पर बात करेंगे अगर तो ICR की आप कौन-कौन सी courses के लिए आप eligible होगे तो CVT के portal पर अगर आप ही भी आप जाएंगे तो वहाँ देखने को मिलेगा बच्चो B.Sc. Honors Agriculture, B.Sc. Honors Horticulture, B.Sc. Honors Forestry, B.Sc. Honors Community Science, B.Sc. Honors Sericulture, B.Sc. Honors Food, Nutrition and Dietetics, B.Tech Agriculture Engineering, B.Tech Dairy Technology, B.Tech Food Technology, B.Tech Bio Technology और Bachelor's of Fisheries Sciences करके यहाँ पर जो है all together आपको यहाँ पर 11 courses जो है 11 courses के लिए आप eligible हो जाते हो अगर आप form भरते हैं और वहाँ पर अपने अगर ICR चूज किया है तो ठीक है अब आपके 11 अलग-अलग courses के लिए भी जो है आपके CVT के ही एक लौता एक्जाम देकर आप इन 11 colleges 11 अलग- या कि ICR से affiliated university के लिए आप eligible हो जाओगे ठीक है तो यह चीज आपका एक महत्पूर्ण update था अब तीसरा जो अप्जेट था बच्छो वो था कि आपको कौन सा subject languages क्या आपको चूज करना होगा है न तो जो भी बच्चे ICR के eligibility criteria को meet करना चाहते हैं उन सभी के साथ जो है आप आपको subject combination में domain subjects में आपको कौन-कौन से subject आप चूज कर सकते हो तो domains में आपके यहाँ पर पाच सब्जेक्ट दिया जा रहा physics, chemistry, agriculture, biology और mathematics लेकिन पाचो subject आपको नहीं चूज करना है ठीक है पाचो subject आपको जो है नहीं चूज करना है क्यूं आपको पाचो subject नहीं चूज क किया है ठीक और एक होता है बच्चा जो 12 में हमारा एजीक पढ़ा है ठीक agriculture तो यह टोटल आपके तीन तरह के बच्चे के समूझ जो है वो है जो ICR का exam देता है अब उनको कौन सा subject चूज करना चाहिए तो भाई यह जो PCM वाले हैं PCV वाले हैं वो PCB तो चूज करेंगे है उसके बाद आपका जो PCM वाले हैं वो PCM चूज करेंगे जो 12th वाले हैं वो या तो PCA चूज करें या तो वो PCA चूज करें तो यह उनको चूज करना है यह सिक्राइड एडिया के हिसाब से CUT, ICAR के बात करेंगे तो CUT से जो ICAR मांग रही है वो क्या रही है कि जिस भी आपने 12th किया है उसी हिसाब से आपको देना होगा और आपका जो CVT के थुरू Other Agriculture Universities है वो आपकी क्या बोल रही है इस चीज को भी तो आपको ध्यान देना पड़ेगा तो वो क्या कह रही है आपको कि जैसे आप यहाँ पे PCB दे सकते हो और Agriculture एक आड कर लो है ना दूसरा आपका PCM और A कर लो आड है ना उसके बाद आपके जो है PCBA कर लो आड इस तरीके से आप अपने subject combination चूज करिए ठीक अब कहोगे सर general test और यह भी देना है क्या languages भी देना है क्या तो अगर आप सिर्फ यही exam target कर रहे हैं तो आपको कोई language और यह सब देने की जरूरत नहीं है लेकिन जो हमारे 12th math background के और 12th bio background के बच्चे हैं वो आपका BSc honors physics, chemistry, mathematics, biology के लिए भी eligible होते हैं तो अगर उनको उसमें अपनी universities की list बढ़ानी है अपने options को बढ़ाना है तो जो हमारे 12th science वाले बच्चे होंगे 12th PCB या PCM वाले हैं उनको जो है आपका general test और आपका जो है language भी चूज करना चाहिए ठीक है ना और जो हमारा 12th एजी वाला बच्चा है उसको जो है only domain subjects चूज करना चाहिए only domain चूज करना चाहिए उनको general test languages के थूज है आपको बहुत ज्यादा universities आप BSc और simple BSc honors के लिए eligible हो नहीं तो इसलिए आपके पास सिर्फ आपको domain subjects की तैयारी करनी है तो यह आपको एक clear प्रारूप आपको यहा इसको बढ़ें तो उसी साब से अपनी subject चूज जादा करिए ठीक अब बात हो रहे है eligibility criteria for the program यानी की CVT के through ICR का ICR के through eligible कौन-कौन से candidates हैं उसकी बात करते हैं सबसे पहला candidates चुड़ है past 12 10 plus 2 examination उसका pass होना चाहिए ठीक है 12 साल में और आपका 50% marks aggregate में होना चाहिए किसके OBC, UPS और EWS के लिए आपका 50% marks aggregate में होना चाहिए और दूसरा जो candidate है SC, ST, third gender और PW उनका 40% होना चाहिए मतलब कुल मिला के आपको 50% number जो है आपका pass होना चाहिए 12th और pass होना ही नहीं साथ में जिन्हों ने इस बार अगर 12th का exam दिया है वो भी eligible appeared भी यहां पे दिया हुआ ह तो जो हमारे appearing candidate से वो भी eligible होंगे और जो हमारे pass out candidate से वो भी eligible होंगे दूसरा महत पूर्ण बदलाव जो इन्होंने लेकर आया है वो है student should have studied and passed the subject or combination PCM, PCB, PCA, etc. बोला है तो इसमें ABC add कर सकते हो for entrance examination during 12th standard और candidates will not be allowed, यह will not be allowed to appear the subject combination different than the one which he or he has studied and passed in the 12th standard यानि कि जिन बच्चों ने 12th में PCB से दिया है वो ICR की counselling PCB से ही करा पाएंगे यह जो है major बदलाव आया है जो last year देखते थे तो उसमें आपकी इस तरह की कोई chances नहीं थी PCM बाले PCA से भी counselling करा के हमारे students कई जगा पढ़ रहे हैं आयराइस में भी पढ़ रहे हैं लेकि इसरा आपका Indian national of at least 16 years of age होना चाहिए on the date of examination जिस date को आप exam दे रहें CVT का तब तक आपका जो है age 16 साल का हो जाना चाहिए minimum eligibility criteria उसकी यह कह रहे है age के matter में उसके बाद आपको यहाँ पर क्या दिया गया है for more details please visit आपका कहां पर ICR.org.in उस पर आपकी ICR की information bulletin 2023-24 के रहे हलाक कि अभी तक जो है इस site पर आपकी information bulletin आई नहीं है जैसे आएगी तो फिर और भी detail में हम लोग बाते करेंगे आपके साथ videos share करेंगे लेकिन कुल मिला कि आपकी major बदलाव जो यह subject combination वाला है और age criteria और आपकी eligibility criteria हमने discuss कर दिया अब बच्चों के मन में यह है कि सर अब ICR के लिए हम लोग सोच रहे थे कि April last में exam होगा लेकिन अब तो यह सीवीटी के थू हो गया तो आपका मई के 21 मई से लेके 31 मई के बीच में ही आपके exams होने हैं अब यह हमारे 2022 में जो बच्चे हमारे साथ जुड़े थे सीवीटी के exams में उसमें अगर आप देखोगे results तो हमार इंग्लिस language की बात करें तो 400 प्लस students थे जिनका 100 percentile आया था और इसी तरीके सा अगर all domain में बात करें तो 500 प्लस students के जो है 100 percentile आये थे अलग-अलग domain subjects में ठीक है तो यह हमारा students का result है जिसके तुरू अभी अगर बात करें तो भारत के हरेक विश्व विद्याले हरेक आपके बिश्व विद्यालेओं में जो है हमारे पढ़ाए हुए छात्र जो है सेलेक्ट होके अभी जो है चैनित होके अपना ड्रिम उनिवर्सिटी तक पहुंच पाए हैं अब जब की स्यूइटी और आइसी यार एक ही एक्जाम हो गया है तो maximum बच्चों के अंदर डाउट है कि स्लेवस क्या होगा कैसे होगा तो बहिया स्लेवस सिर्फ और सिर्फ आपको 12 पढ़ना होगा जिसके लिए हम लोगों की जो बैच है आपका योद्धा बैच वह आपका कल के डेट से सुरू हो रहा है एक मार्च से जो है बच्चों आपका योद्धा बैच में पूरी लाइ की पैटन में जिस पैटन पर आपका एंटी ए नेशनल टेस्टिंग एजनसी अपनी एक्जाम्स करवाती है उसी पैटन पर बेस्ट होके जो है आपका यहां पर डीपी और टेस्ट आपको अविलेबल होने वाला है इतना ही नहीं इसके साथ साथ आपके क्लास नोट्स और इंट्रेक्टिव लाइफ क्लासेश मिलेगी बच्चों यहां पर जिसके कारण क्या है कि आप इंस्टेंटली अपने जो मेंटर्स होंगे उनसे अपनी डाउट्स को क्लियर करवा पाऊगे साथ में आपकी रेकॉर्डिंग्स जो होंगे वह आपका 24-7 अव समारा फास्ट्रेक कोर्स है जिसमें आपको बिल्कुल 50 वीडियो के अंदर जो है पूरी एग्रिकल्चर पूरी फिजिक्स पूरी केमिस्ट्री पूरी बाइलोजी पूरी मैथमेटिक्स इस तरीके से आपको अलग-अलग सब्जेक्ट्स की पूरी कम्प्लीट पैकेज जो सिर्फ बीएस्से ओनर से गरिकल्चर के लिए और एक लौता एक्जाम देना है आपको यो है सी उवीटी एक्जाम तो इस सभी के लिए आप लोगों को जो भी बच्चे इंट्रेस्टेड हैं और आईसी एर या सी उवीटी जिस भी कम्पूटेटिव एक्जाम की तैयारी क करके किसी एक रेप्यूटेड कॉलेज में आपका इसी एर अफिलेटेड कॉलेज में करें पाना चाहते हैं तो उन सभी के लिए जो है युद्धा बैच बहुत ही ज्यादा फूट्फुल होगा और इस बैच में आपके सारे सब्जेक्स पढ़ाये जाएंगे जेनरल टेस् कोड यूज करके केबल और केबल आप 200 रुपे में जो है 2000 रुपे में सौरी पर्चेज कर सकते हो यानि कि आपके पास 500 का डिसकाउंट हो जो कि आज लास्ट आज ही तक जो है यह वैलिड रहेगा यह ओफर तो आप सभी के लिए अच्छा न्यूज भी है कि ICR और CUET दोनो है और आपके forms भर के जो है युद्धा बैच में अपने CUET की तयारी करनी है इससे अलावा और भी जैसे recent updates आता ICR CUET जैसे exams को लेकर तो आपके साथ आते रहेंगे और share करते रहेंगे अगर आप लोगों को लगा कि यह वीडियो जो है ICR aspirants और CUET aspirants के लिए helpful है तो इसको जरूर से सारे students तक फैलाईए ताकि जो भी बच्चे भ्रहम में है कि कैसे परिशान है कि कैसे subject होगा क्या exam होगा ICR वगरा का तो सभी की doubts जो है आपका इस एक वीडियो के मारफ़त से clear हो जाएगा और दूसरी जो student के मन में यह doubt है कि sir आप scholarships मिलेगा नहीं मिलेगा सारी चीजें मिलेगी बाबू आपका और जैसे exam आपका ICR का होता रहा है जिसके बार counseling होती रही है counseling वोगरा सेम ICR ही कराएगी बस आपको exam CUET का देना होगा बस एक छोटी सी यही बदलाव है और दूसरा बदलाव आपकी subject criteria को लेकर है तो यह चोटी सी जानकारी थी फिर मिलेंगे आपके साथ अगली वीडियो में धन्यवाद